Hello everyone, welcome to Prepp IAS. Prepp IAS पे आप सबका स्वागत है। और हमारे Prelims crash course में आज हम जो है इकोनॉमी का टेंथ lecture करेंगे, that is financial markets part two. और इसमें हम जो है दोनों मनी मार्केट, कैपिटल मार्केट, उनके इंस्ट्रूमेंट्स देखेंगे और साथ में जो है कैपिटल मार्केट में प्राइमरी एंड सेकेंडरी मार्केट देखेंगे और उसके बाद लास्टली स्टॉक एक्सचेंजेस और सेबी के बारे में कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन लेंगे which is relevant for our prelims exam. तो without any delay let's start. तो ऑलरेडी ये स्ट्रक्चर आप देख चुके हो Financial Market का कैसे डिवाइडेड है। You have seen the very basic differences between money market and capital market. क्या फंडामेंटल डिफरेंस है कि मनी मार्केट में debt securities for short term basis जो है आपकी ट्रेड होती हैं, जबकि कैपिटल मार्केट में जो है लॉन्ग टर्म के लिए जो है फंड्स के जो है रिक्वायरमेंट होती है, तो उसके लिए कैपिटल मार्केट में जाते हैं, जहाँ पे debt as well as equity shares जो है दोनों का जो है ऐसे डेट एंड इक्विटी इंस्ट्रूमेंट्स दोनों की ट्रेडिंग होती है, ठीक है। And as I told you, capital market is further sub divided into primary and secondary market. Now अगर मनी मार्केट को फर्दर डिटेल में एनालाइज करें तो अगेन इसमें जैसा as I already told you, the funds जो भी इंस्ट्रूमेंट्स हैं या जो भी लेंडिंग होती है, राइट, या फिर जो है बोरोइंग होती है using those financial instruments, its maturity is for short term. And what does this short term mean? Short term का मतलब क्या हुआ? From overnight to one year, ठीक है। Short term means from overnight to one year. दूसरी चीज जो इधर डेट सिक्योरिटीज होती हैं, जो भी ट्रेड होती हैं, दे कुड बी अनकोलेटरलाइज्ड और कोलेटरलाइज्ड, ठीक है। सो याद रखना, कोलेटरलाइज्ड मतलब जिनके पीछे जो है कोलेटरल होता है, राइट, कोलेटरल्स आर यूज। जैसे इसमें जो है अनकोलेटरलाइज्ड क्या होती है, जो इंटरबैंक लेंडिंग होती है, ठीक है। इंटरबैंक लोन्स होते हैं, एक बैंक दूसरे बैंक को जो है without any collateral, just on the basis of you know credit worthiness of an individual, कोई बैकिंग नहीं होती उसमें, तो दोज आर अनकोलेटरलाइज्ड लोन्स वो दिए जाते हैं। दूसरा सिक्योर्ड कोलेटरलाइज्ड लोन्स होते हैं, जो रेपोज, जो I hope you remember repo operation, जिसमें लेंडिंग बोरिंग होती है, उस लेंडिंग बोरिंग के लिए कोलेटरल क्या होती है, गवर्नमेंट सिक्योरिटी ना, गवर्नमेंट सिक्योरिटी के बेसिस पे ही लेंडिंग बोरोइंग होती है, right, short term repurchase agreements जो होते हैं, राइट। सो वो हो गए आपके कोलेटरलाइज्ड लोन्स और इंटरबैंक के अनकोलेटरलाइज्ड लोन्स, ये दोनों होते हैं शॉर्ट टर्म में, राइट। एंड याद रखिए डेट सिक्योरिटी में दोनों कोलेटरलाइज्ड और अनकोलेटरलाइज्ड, ठीक है। इसके अलावा टी बिल्स होते हैं, कमर्शियल पेपर्स होते हैं और सर्टिफिकेट ऑफ डिपॉजिट होते हैं, और एक और चीज़ होती है कमर्शियल बिल्स, तो ये सब हम देखेंगे, ठीक है। पार्टिसिपेंट्स कौन होते हैं? तो ये जो है सारे कौन क्या है, इंस्ट्रूमेंट्स। ये सारे इंस्ट्रूमेंट्स यूज होते हैं, मनी मार्केट इंस्ट्रूमेंट्स हैं जो यूज होते हैं मनी मार्केट में for short term borrowing and lending और फॉर शॉर्ट टर्म फंड्स, ठीक है। और पार्टिसिपेंट्स कौन होते हैं, राइट। सो कमर्शियल बैंक्स हो गए, कोऑपरेटिव बैंक्स हो गए, प्राइमरी डीलर्स, सो कुछ जो है you know सम एंटिटीज उनको जो है आरबीआई प्राइमरी डीलर्स का स्टेटस देती है, ठीक है। इंश्योरेंस कंपनीज हो गई, म्यूचुअल फंड्स हो गए, एनबीएफसीज हो गए, कॉर्पोरेट्स हो गए, ये सब जो है मनी मार्केट में पार्टिसिपेट करते हैं। और money market plays a key role in transmission of monetary policy, ठीक है। सो मॉनेटरी पॉलिसी ट्रांसमिशन में मनी मार्केट का इंपॉर्टेंट रोल है, ठीक है। एंड ऑल्सो जो यहाँ पे जो रेट्स होते हैं मनी मार्केट, यानी जिस रेट पे लेंडिंग बोरोइंग हो रही होती है मनी मार्केट में, you know that that rate is used for pricing of credit, ठीक है। And it plays an important role in determining credit conditions in the economy and thereby कि क्या लेंडिंग रेट्स रहेंगी जो फर्म्स और हाउस होल्ड जो बोरोइंग करते हैं अपनी, उनकी क्या लेंडिंग रेट्स रहेगी, वो कहीं ना कहीं मनी मार्केट में जो यू नो बेंचमार्क रेट्स होती हैं उन पर डिपेंड करता है, ठीक है। And overall it is regulated by RBI. याद रखना money market is regulated by RBI. Now अगर मनी मार्केट इंस्ट्रूमेंट्स की बात करें, सबसे पहला हमारा होता है within money market there is inter bank money market, जहाँ पे बैंक्स एक दूसरे को लेंड करते हैं। तो रीपर्चेज ऑपरेशंस, रेपो ऑपरेशंस तो हम देख ही चुके हैं। यहाँ पे जो है बैंक एक दूसरे को लेंड करते हैं, तो इसमें भी डिपेंडिंग ऑन द ड्यूरेशन, कितने ड्यूरेशन के लिए लेंडिंग बोरिंग हो रही है, we have different types of you know instruments. तो कॉल मनी होता है जब बोरोइंग लेंडिंग अनसिक्योर्ड फंड्स, यानी कोई कोलेटरल नहीं बैक करे, just on the basis of credit worthiness जो है फंड्स दिए जा रहे हैं। तो this is done for overnight basis, ठीक है, फॉर वन डे जो है या ओवरनाइट बेसिस पे जो है इतने शॉर्ट टर्म के लिए जब लेंडिंग होती है उसको call money. Notice money is you know again unsecured way में फंड्स लेंड किए जा रहे हैं फॉर फोर्टीन डेज, ओके। तो ओवरनाइट से ज़्यादा बट फोर्टीन डेज तक, इंक्लूडिंग दी फोर्टीन डेज, ठीक है, बोरोइंग और लेंडिंग होती है। So that is your notice money. Term money that is from fourteen days to one year के लिए बोरोइंग लेंडिंग हो रही है अनसिक्योर्ड फंड्स की, तो वो हो गया हमारा टर्म मनी, ठीक है। एंड यस, ये सारे ट्रांजैक्शंस एग्जीक्यूट कहाँ होते हैं? ओवर द काउंटर मार्केट्स में होते हैं। सो आगे अभी पढ़ेंगे ओवर द काउंटर मार्केट्स और stock exchange. See over the counter markets क्या होते हैं? These are the markets for trading in securities apart from stock exchange, ठीक है। स्टॉक एक्सचेंज बहुत फॉर्मल और रेगुलेटेड होता है, ये लेस फॉर्मल और अनरेगुलेटेड होते हैं, ठीक है। And it is done on NDS call platform. So NDS call platform क्या है ये भी आगे हम देखेंगे, राइट। और any other electronic trading platform authorised for the purpose by Reserve Bank. तो रिजर्व बैंक ने, रिजर्व बैंक जिस भी प्लेटफॉर्म को अथोराइज करता है मनी मार्केट ट्रांजैक्शंस के लिए, इंटर बैंक ट्रांजैक्शंस के लिए, उन पे जो है ये कॉल मनी, नोटिस मनी और टर्म मनी, इस टाइप की जो है शॉर्ट टर्म लेंडिंग की जा सकती है, ठीक है। This is the first first instrument, ठीक है। और यहाँ पे देखो कुछ रेट्स होते हैं जो हालांकि अभी इंपॉर्टेंट नहीं है, लाइबोर। तो लंदन इंटर बैंक जो है मार्केट रेट होता है ये, जहाँ पे लंदन में जो है शॉर्ट टर्म मनी मार्केट जो है उसमें जो इंटर बैंक ट्रांजैक्शंस होती हैं वो किस रेट पे होती है, वो लाइबोर हो गया। इसी तरीके से आपका माइबोर होता है।
ये मुंबई इंटरबैंक एक्सचेंज रेट है। तो अगेन मुंबई में जो शॉर्ट टर्म उस पर रेट पे होती है and somewhere or the other it is linked with this, ठीक है। तो मुंबई में शॉर्ट टर्म लेंडिंग रेट जो होती है इंटरबैंक लेंडिंग के लिए, इंटरबैंक बोरोइंग और लेंडिंग के लिए जो रेट होती है वो हो गया माइबोर आपका। अभी ये इतना रेलिवेंट नहीं है क्योंकि लाइबोर को जो है बेसिकली डिसकंटिन्यू किया जा रहा है, राइट। लाइबोर को डिसकंटिन्यू किया जा रहा है, क्यों? क्योंकि इसमें बहुत सारे इशूज़ थे, इवन मैनिपुलेशन का इशू था, that's why since MIBOR is also based on it, तो इसको भी डिसकंटिन्यू किया जाएगा और इसकी जगह दूसरे रेट्स पे शिफ्ट किया जाएगा। Okay, so RBI has even called you know banks को इंस्ट्रक्शन दिया है कि इसकी जगह दूसरे रेट्स पे शिफ्ट करना है, ठीक है। So this is your interbank money market, ठीक है। एंड नेक्स्ट uh, जो इंस्ट्रूमेंट आता है आपका टी बिल्स। तो टी बिल्स कुछ नहीं है, T bill is a government security, debt instrument issued by government, right. और इसमें लेंडिंग क्या होती है आपके, या तो 91 डेज के लिए या 182 डेज के लिए या 364 डेज के लिए, इतने टर्म के लिए लेंडिंग की जाती है, ठीक है। So they are highly liquid instrument, ठीक है। कोई भी जो है holder you know can transfer it और गेट डिस्काउंटेड फ्रॉम आरबीआई, यानी कभी भी इसको जो है बेच के उस सामने वाले जो भी जिसके पास भी टी बिल हो इसको बेच के जो है अपना जो मनी चाहिए वो ले सकता है, ठीक है। They are zero coupon securities, याद रखो जीरो कूपन बॉन्ड्स या zero coupon securities, that means इन पे कोई इंटरेस्ट नहीं है, राइट। रादर ये जब इशू की जाती है तो एट डिस्काउंट इशू की जाती है। And I hope you remember हमारे पिछले डिस्कशन से एट डिस्काउंट इशू करने का मतलब क्या है और फेस वैल्यू पर रिडीम करने का मतलब क्या है, ठीक है। And they are secured instrument and are issued for period not exceeding 364 days. So secured क्यों है? क्योंकि गवर्नमेंट के हैं, तो गवर्नमेंट के केस में डिफॉल्ट का बहुत ही कम चांस होता है, ठीक है। तो banks, financial institutions and corporations play normally major role in T bill market. So T bill क्या होती है? शॉर्ट टर्म डेट इंस्ट्रूमेंट जो गवर्नमेंट इशू करती है, ठीक है। दे आर जीरो कूपन, मतलब इन पे कोई इंटरेस्ट नहीं मिलता और डिस्काउंट पे जो है इनिशियली इशू की जाती हैं और रिडीम जो है फेस वैल्यू पे होती हैं। And they are highly liquid and they are secured in the sense कि गवर्नमेंट की जो होती है क्रेडिट वर्दीनेस बहुत हाई होती है, तो इसमें डिफॉल्ट का रिस्क नहीं होता, ठीक है। और मेनली कौन रोल प्ले करते हैं इसको, परचेज कौन करते हैं मेनली? बैंक्स, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस और कॉर्पोरेशंस, ठीक है। इसकी इसी की तरह एक दूसरी चीज़ है कैश मैनेजमेंट बिल। तो बेसिकली ये भी गवर्नमेंट इशू करती है शॉर्ट टर्म लेंडिंग के लिए, right, for temporary mismatches in cash flow of government of India. Now ये पर क्या होता है, ये तो 91, 182, 364 डेज के लिए, और ये बट जो है मैच्योरिटी लेस देन अगर 91 डेज है तो फिर अगर गवर्नमेंट को 91 डेज से कम की बोरोइंग करनी है, राइट, शॉर्ट टर्म में, तो गवर्नमेंट कैश मैनेजमेंट बिल जो है इशू करती है। और इसका पर्पस क्या होता है, टेम्परेरी जो मिसमैच है कैश फ्लो में गवर्नमेंट के, उसको जो है मीट करना, ठीक है। तो ऑलमोस्ट सेम है, बस एक डिफरेंस है कि 91 डेज से कम की मैच्योरिटी है इसकी, ठीक है। टी बिल जो है 91 डेज से लेके 182 टू या 364, इन तीन मैच्योरिटीज में इशू किए जाते हैं, ठीक है।
तो next is your certificate of deposit. जैसे एफडी होता है, राइट, फिक्स्ड डिपॉजिट होता है, वैसे ही सर्टिफिकेट ऑफ डिपॉजिट होता है। ये कौन, कमर्शियल बैंक या कोई स्पेशल फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस देते हैं against the fund that is deposited with them. But देखो एफडी से ये डिफरेंट कैसे हैं। सी फर्स्ट डिफरेंस एफडी के कंपैरिजन में इन टर्म्स ऑफ मैच्योरिटी। तो मैच्योरिटी इनकी जो है 91 डेज टू 1 ईयर होती है, यानी शॉर्ट टर्म होते हैं। FD can be long term as well as short term. These are CDs और certificate of deposits are short term. दूसरी क्या डिफरेंस है, that they are freely transferable from one party to another, यानी that's why they can be traded in your you know money market. ये मनी मार्केट में ट्रेड किए जा सकते हैं, क्यों? क्योंकि ये फ्रीली ट्रांसफरेबल है। तो जैसे आपको एक एफडी मिलती है, आप बैंक में अपना पैसा फंड डिपॉजिट करते हो, उसके अगेंस्ट आपको एफडी मिलती है, बट एफडी आपके पास ही आपके पास रखी रहती है और एक लॉन्ग टर्म पीरियड तक जनरली रखी रहती है और उसको ट्रेड नहीं किया जा सकता मनी मार्केट में। सीडी वही है कि आप पैसा रखो, एफडी की जगह आपको सीडी दे देंगे जो, जो आप जो है मनी मार्केट में ट्रेड भी कर सकते हो, बट ये जो होगी शॉर्ट टर्म रहेगी and this can be issued to individuals, cooperatives and companies, ठीक है। ऑल्सो एफडी के अगेंस्ट लोन मिल सकता है, सीडी के अगेंस्ट लोन जो है जनरली नहीं मिलता until RBI allows for it, ठीक है। It can be issued by scheduled commercial bank, right, excluding RRBs and local area banks, ठीक है। Select all India financial institutions, right, जो जिनको आरबीआई ने जो है परमिट किया है कि इसके थ्रू जो है वो रेज कर सकते हैं, तो ये जो है इशू कर सकते हैं, ठीक है। These are your certificate of deposits. Next instrument है कमर्शियल पेपर। सो देखो बेसिकली गवर्नमेंट क्या टी बिल देती है और टी बिल के अगेंस्ट कोई सिक्योरिटी एज सच नहीं होती, बट गवर्नमेंट की इतनी क्रेडिट वर्दीनेस होती है इसलिए सिक्योर्ड माना जाता है, ठीक है। अब, अ, कोई प्राइवेट कॉर्पोरेट है, एंटिटी है, उसको अगर पैसा रे-, रेस करना हो तो वो कैसे अनसिक्योर्ड वे में कर सकती है, through a promissory note, so which is known as commercial bill, ठीक है। अब प्रोमिसरी नोट क्या होता है? Promissory note is nothing but say there is a corporate entity A which wants to borrow say 100 rupees from B. तो corporate entity A will be the you know, uh, जो है एक प्रोमिसरी नोट इशू करेगा ए बना के कि मैंने जो है अभी आपसे इतना पैसा ले रहा हूँ और आपको एक सर्टेन अमाउंट ऑफ टाइम के बाद जो है मेनली प्रॉमिस करते हैं कि आफ्टर दिस से one, uh, you know maybe 6 months I will be repaying you this much money, ठीक है। After 6 months I will be repaying you this much money. तो ये जो प्रॉमिस होती है this is known as promissory note, ठीक है। This is known as maker, this is known as you know that payee या जो भी, uh, जिसको देते हैं, ठीक है। तो, अ, प्रोमिसरी नोट के फॉर्म में जो है अनसिक्योर्ड वे में जो जब कॉर्पोरेट्स बोरो करते हैं तो उस प्रोमिसरी नोट को हम कमर्शियल पेपर बोलते हैं, CP. This is also traded in market. और mostly highly rated corporate borrowers, primary dealers, satellite dealers and financial institutions raise resources through money market instrument, you know they are eligible to issue, ठीक है। तो यही लोग जो हैं एलिजिबल हैं इशू करने के लिए। तो कोई भी इशू नहीं कर सकता क्योंकि ये अनसिक्योर्ड है, इसलिए हाईली रेटेड जो है क्रेडिट रेटिंग जिनकी अच्छी है, जिनका क्रेडिट बिहेवियर अच्छा है, उनका ही क्रेडिट रेटिंग अच्छा होगा, तो वही लोग जो है कमर्शियल पेपर इशू कर सकते हैं, ठीक है। तो सिंपल कमर्शियल पेपर एक अनसिक्योर्ड मनी मार्केट इंस्ट्रूमेंट है जो प्रोमिसरी नोट के फॉर्म में इशू किया जाता है to get funds from the you know money market by you know corporate entities, ठीक है। और टेनर मतलब क्या मैच्योरिटी हो सकती है, सेवन डेज टू वन ईयर, ठीक है। तो इसको इशू करके कोई भी corporate entity seven days to one year के लिए बोरो कर सकती है, ठीक है। सो गवर्नमेंट क्या है, टी बिल इशू करके बोरो करती है मनी, uh, और अगर कॉर्पोरेट्स को शॉर्ट टर्म में मनी मार्केट से जो है फंड्स बोरो करना है इन एन अनसिक्योर्ड वे, तो वो कमर्शियल पेपर इशू कर सकते हैं। तो नेक्स्ट इज कमर्शियल बिल। तो commercial bill is nothing but a trade bill accepted by commercial commercial bank. Now trade bill क्या होता है? सी ट्रेड बिल एक बिल ऑफ एक्सचेंज होता है between buyer and seller of any good और सर्विस। अब बिल ऑफ एक्सचेंज क्या होता है? सी बिल ऑफ एक्सचेंज बेसिकली ये होता है कि say there is a seller and there is a buyer. Seller is giving some goods, कोई गुड्स बेच रहा है इसको, से फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ के गुड्स बेच रहा है, राइट। तो सेलर जो है, seller will what what will seller do? Seller will seller is a drawer, seller will draw a bill of exchange और a trade bill. Seller will draw a bill of exchange और अ ट्रेड बिल और a bill of exchange seller draw करेगा, और उसमें जो है ये लिखेगा कि you know you have to कि बायर का नाम लिख के या जो भी बायर या फिर कोई और, ठीक है, it could be anyone else, और उसका लिख के देगा इसको कि आपको जो है सिक्स मंथ्स बाद फिफ्टी थाउजेंड पे करना है। तो बायर ये ट्रेड बिल को जो है साइन करेगा और एक्सेप्ट करेगा। Then only when buyer you know जो है इसको हम बोलते हैं ड्रॉ, ठीक है, तो ड्रॉअर हो गया, जो जो बिल बना रहा है वो ड्रॉअर, ये हो गया ड्रॉई, ठीक है, और पेई, पेई वो होगा कि जिसको इसका पैसा जो फिफ्टी थाउजेंड जो है मिलेगा वो पेई होगा। Most of the cases it कई बार सेलर भी हो सकता है, कई बार जो है जब बैंक इसमें you know as a third party आ जाता है विच एक्सेप्ट्स दिस बिल, तो जो है वो हो जाता है पेई, ठीक है। सो, फिर ये साइन करके देता है जब कि, कि हाँ मैं एक्सेप्ट कर लेता हूँ कि मेरे को छः महीने बाद आपको जो है इतने पैसे फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ देने हैं, that I accept that I have to give, उस पर साइन कर देता है। So then it becomes a trade bill. और जब ये ट्रेड बिल लेके बैंक के पास जाता है और बैंक को कहता है कि see I have this trade bill.
can you you know say I will get fifty thousand after six months, can you give me say let's assume forty five thousand now and keep this. तो इससे फोर्टी फाइव थाउजेंड ले लेता है, फाइव थाउजेंड के डिस्काउंट पे ये बैंक इससे ये ट्रेड बिल ले लेता है और फिर बैंक फिर अल्टीमेटली इससे जो है इस बिल के अगेंस्ट जो है फिफ्टी थाउजेंड लेगा, ठीक है। So this this is what is known as a commercial bill, ठीक है। सो ये कमर्शियल बिल फिर बैंक के पास है, तो बैंक ये कर सकता है कि फर्दर इसको जो मनी मार्केट में डाल के जो है ट्रेड कर सकता है, ठीक है। मनी मार्केट में डाल के जो है इंस्ट्रूमेंट को जो है it could be tradable in money market, ठीक है। This is a commercial bill, okay. So commercial bill is nothing but a trade bill accepted by commercial bank, and trade bill is a bill of exchange between buyer and seller of any good or service. Bill of exchange क्या है? एक इंस्ट्रूमेंट है राइटिंग में containing an unconditional order. So this order is unconditional, ठीक है, कि कोई कंडीशन नहीं है। Signed by the maker directing certain person, certain person यहाँ पे बायर होगा, to pay certain sum of money only to और to the order of a certain person, यानी जो है आप इसको फिफ्टी थाउजेंड देने हैं और किसको देने हैं वो आपके बिल में स्पेसिफाई होता है कि या तो इस एक्स पर्सन को ही दो आप, या तो फिर जो इसका बेयरर है जिसके हाथ में ये इंस्ट्रूमेंट है उसको दो, राइट। और इसमें तीन पार्टी हो गई, ड्रॉअर जिसने ये बिल बनाया वो हो गया अपना मेनली सेलर, जिसने बेसिकली उधार दिया, क्रेडिट दिया, he is known as drawer, he draws that bill. Drawee जो जिसको जो है बेसिकली उधार दिया गया है और उसको ये बिल एक्सेप्ट करना होता है, वो साइन करता है तभी ये जो है बिल बनता है, ठीक है। एंड पेई, नाउ पेई मतलब जिसको अल्टीमेटली पैसा मिलेगा इस बिल के अगेंस्ट, ठीक है। नाउ पेई कैन बी, अगर ये बिल होल्ड करता है तो ड्रॉ ड्रॉअर और पेई सेम हो जाएगा, बट अगर ये किसी और को दे देता है डिस्काउंट पे बैंक को, तो बैंक यहाँ पे पेई बन जाता है, ठीक है। या फिर हो सकता है कि ये बायर ही किसी बैंक को ले आए अपने लिए, अपने बिहाफ पे कि ये मेरे बिहाफ पे, तो वो बैंक जो है पेई हो जाता है, ठीक है। So this is what is known as you know a commercial bill, okay. और सी इस आ, आपका जो बिल ऑफ एक्सचेंज और प्रोमिसरी नोट में एक मेजर अंतर है, bill of exchange and promissory note. See promissory note में जो जो उधार ले रहा है, who is borrowing, that entity makes the promissory note, जबकि bill of exchange is made by that entity which is lending, जो उधार दे रहा है, ठीक है। ये याद रखना, ये फंडामेंटल डिफरेंस है, ठीक है। तो this is the fundamental difference, ठीक है। Rest both are same, that unconditional order which directs to pay a certain sum of money to again to a certain X Y Z person और to the one who bears that instrument, जिसके पास वो इंस्ट्रूमेंट होगा, ठीक है। Now next we talk about capital market, ठीक है। सो कैपिटल मार्केट में as we have already discussed, debt as well as equity instrument दोनों जो है ट्रेड किए जाते हैं, एंड दे और ट्रेड कैसे, या तो इशू कर सकते हैं उसको जनरल पब्लिक को, या फिर प्राइवेटली जो है प्लेस कर सकते हैं टू बिग कंपनीज और बिग इन्वेस्टर्स, ठीक है। सो दोनों तरीके से, सो कैपिटल मार्केट में या तो कुछ जनरल पब्लिक को इशूज दी, शेयर दिए जाए, जो आप लोग हम लोग करते हैं ट्रेड, कई लोग शेयर मार्केट में छोटे मोटा जो अमाउंट इन्वेस्ट करते हैं ना, रिटेल इन्वेस्टर्स उन्हें बोलते हैं।
ठीक है, रिटेल इन्वेस्टर्स। और कोई जो होते हैं लार्ज, बहुत बड़े बड़े इन्वेस्टर्स होते हैं जो अरबों करबों, यू नो, अरबों का इन्वेस्टमेंट करते हैं, those are known as institutional investor. और दोनों जो है इस कैपिटल मार्केट के थ्रू ही इन्वेस्टिंग करते हैं, ठीक है, उसमें। और तीन कैटेगरीज ऑफ पार्टिसिपेंट्स हो गए कैपिटल मार्केट में। इशूअर ऑफ सिक्योरिटीज, जिनको फंड्स चाहिए, जो अपनी सिक्योरिटीज इशू करते हैं, या तो डेट सिक्योरिटी करेंगे या फिर इक्विटी सिक्योरिटी करेंगे, ठीक है। और इन्वेस्टर्स, इन्वेस्टर्स में दो कैटेगरी हो गई, रिटेल एंड इंस्टीट्यूशनल। रिटेल जो स्मॉल अमाउंट्स में ट्रेड करते हैं, ठीक है, इंस्टीट्यूशनल जो लार्ज अमाउंट्स में, और इंटरमीडियरीज। तो इंटरमीडियरीज बहुत सारे होते हैं जो बेसिकली ये जो है प्रोसेस को फैसिलिटेट करते हैं, ठीक है। जैसे इसमें बहुत सारी डिपॉजिटरीज आ जाती हैं, ब्रोकर्स आ जाते हैं। जैसे रिटेल इन्वेस्टर डायरेक्टली नहीं करता, रिटेल इन्वेस्टर ब्रोकर होता है, ब्रोकर, ब्रोकर के थ्रू आप देखते हो ना शेर खान वगैरह ये सब, जहाँ पे आप डीमैट अकाउंट खुलवाना होता है, आप एक ब्रोकर के थ्रू खरीदता है रिटेल, तो that broker is a intermediary, ठीक है। या फिर डिपॉजिटरीज होती हैं विच फैसिलिटेट, तो बहुत सारी इंटरमीडियरीज होती हैं जो इस बेसिकली पूरे प्रोसेस को फैसिलिटेट करते हैं। Then stock exchanges are also a part of your capital market. तो बेसिकली जो stock exchange, Bombay stock exchange या फिर नेशनल स्टॉक एक्सचेंज हम देखते हैं, जहाँ पे ये सारी सिक्योरिटीज ट्रेड होती हैं, it is a part of this capital market, ठीक है। इनफैक्ट कैपिटल मार्केट में आप जो है ब्रॉड टर्म है जिसपे see capital market don't think कि कोई एक फिक्स्ड प्लेस है या कैपिटल मार्केट इंक्लूड्स एवरीथिंग जहाँ पे जो है डेट और इक्विटी इंस्ट्रूमेंट्स में ट्रेड हो रहा है पब्लिकली या प्राइवेटली। ना इसका एक पार्ट है स्टॉक एक्सचेंज, जहाँ पे जो आपके you know formal stock exchanges हैं जो रेगुलेटेड है सेबी से, उन पे होता है। दूसरा पार्ट आपका ओवर द काउंटर है, यानी जहाँ पे कोई एक डीलर है, राइट, और उस डीलर के थ्रू जो है यू नो प्राइस नेगोशिएशन करके जो है इंटरनली uh, या प्राइवेटली जो है ट्रेड हो रही हैं securities, right. So over the counter market हो गया और एक एक स्टॉक एक्सचेंज हो गया। स्टॉक एक्सचेंज में भाई इट्स मोर ट्रांसपेरेंट, सबको पता है क्या ट्रेड कैसे हो रहा है। ओवर द काउंटर में जो इन्वॉल्व पार्टीज हैं उन्हीं को पता है क्या चीज़ें ट्रेड हो रही है, कैसे हो रही है, ठीक है। तो दिस इज द डिफरेंस, ठीक है। एंड फर्दर कैपिटल मार्केट को भी हम दो सेगमेंट में डिवाइड करते हैं। प्राइमरी मार्केट दैट इज जहाँ पे नई सिक्योरिटीज पहली बार इशू की जा रही हैं, first time new securities are being issued. And secondary market जहाँ पे वंस दो सिक्योरिटीज आर इशूड फिर उसको फर्दर बाय एंड सेलिंग अगर उसकी ट्रेडिंग होती है, right, that is known as secondary market, ठीक है। Now what are various ways to issue securities in primary market, ठीक है। तो फर्स्ट इज पब्लिक इशू। तो पब्लिक इशू में मतलब basically to issue to general public, okay. So these here you know shares और कन्वर्टेबल सिक्योरिटीज या जो भी आप मान लो सिक्योरिटीज हैं, these are made to new investors for becoming a part of share holder family of the issuer, ठीक है। तो एंटिटी मेकिंग जो इशू कर रही है उसको हम इशूअर बोलते हैं। So it is called as public issue. Public issue मतलब जनरल पब्लिक को जो है शेयर्स दिए जा रहे हैं और नए इन्वेस्टर्स, न्यू इन्वेस्टर्स को बुलाया जा रहा है, ठीक है। नाउ इसमें दो तरीके से हो सकता है, एक होता है आईपीओ जो आपने बहुत ज़्यादा सुना होगा, एक होता है एफपीओ। आईपीओ ये होता है कि जब कोई company which is unlisted, unlisted मतलब स्टॉक एक्सचेंज पे उसका नाम नहीं है, right. If there is a company जिसका नाम स्टॉक एक्सचेंज पे नहीं है और वो पहली बार अपना नाम स्टॉक एक्सचेंज पे लाने के लिए जो है अपने शेयर्स जो है स्टॉक एक्सचेंज पे ला रही है, सो that जो जनरल पब्लिक है वो स्टॉक एक्सचेंज के थ्रू उनके शेयर्स खरीद सकें, right. So that is known as IPO, okay, that is known as IPO. And इसके थ्रू जो है कंपनी ट्रेड लिस्ट हो जाती है स्टॉक एक्सचेंज पे और फिर उसके जो शेयर्स हैं ट्रेड होना शुरू हो जाते हैं स्टॉक एक्सचेंज पे, which then comes into the secondary market, ठीक है। तो it is nothing but when unlisted company makes either you know makes either a fresh fresh issue of, just a second, makes fresh issue of shares or convertible securities और offers it existing. So हो सकता है कि एक कंपनी ने जो है अपना अभी तक स्टॉक एक्सचेंज पे ट्रेड नहीं हुआ, ओवर द काउंटर मार्केट्स में सिक्योरिटीज ट्रेड हो रही है, बट वो जो securities over the counter market में हो रही है, अब उसको पहली बार, अब उसको जो है पहली बार स्टॉक एक्सचेंजेस पे शेयर कर रहा है लिस्ट होके, तो then it is and first time sharing to public. हो सकता है सिक्योरिटीज प्राइवेटली पब्लिक को नहीं शेयर की हो, प्राइवेटली जो है उसने इशू कर रखी हो, बट अभी तक पब्लिक को नहीं, बट फर्स्ट टाइम जब पब्लिक को इशू कर रहा है, right, I you know and by listing itself on stock exchange, तो then it is known as IPO, initial public offering, ठीक है, याद रखना। तो इट कुड बी फ्रेश कि एकदम न्यू शेयर्स इशू कर रहा है, राइट, और ऑफर्स इट्स एग्जिस्टिंग शेयर्स। तो हो सकता है कि एग्जिस्टिंग शेयर्स होंगे उसके ऑलरेडी उसने प्राइवेटली किसी कंपनी को दिया, बट वो, वो फर्स्ट टाइम स्टॉक एक्सचेंज पे जो है ला रहा है, and it could be for you know sale both for the first time to the public, first time public को जो ला रहा है, so then it's called IPO. FPO ये है कि एक बार आ गया, ले आया, फिर फर्दर फॉलो ऑन या फर्दर जो है और शेयर्स जो है, and it could again be either fresh issue और you know other type of securities, fresh issue of shares और कन्वर्टेबल सिक्योरिटीज टू पब्लिक और an offer for sale to public is called FPO, ठीक है, this is known as FPO, ठीक है। तो फर्स्ट टाइम आप जनरली समझो, फर्स्ट टाइम जब सिक्योरिटीज जो है स्टॉक एक्सचेंज पे लिस्ट करके सिक्योरिटीज पब्लिक को जो है इशू की जा रही है to buy, right, that is known as IPO. फिर एक बार लिस्ट हो गए हैं, right, the company is listed now and after listing it is issuing further new securities for first time to the public, then it is known as FPO. Then there is rights issue. When the issue of shares or convertible is made by an issuer to existing shareholders, यानी जनरल पब्लिक नहीं, जो एग्जिस्टिंग जो लोग हैं जिन्होंने शेयर्स खरीद रखे कंपनी के, उन्हीं को इशू हो रहे हैं, right, so then it is known as rights issue, ठीक है। अगेन आई वुड रिकमेंड कि इसमें बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्सिटी में मत जाना, ब्रॉड ब्रॉड मेजर मेजर चीज़ें हैं उनको समझो। इसमें आईपीओ में क्या है कि अभी तक इशू नहीं किए थे स्टॉक एक्सचेंज पे, पहली बार अपना नाम स्टॉक एक्सचेंज पे लिस्ट करवाया और पहली बार जो है पब्लिक को जो है सिक्योरिटी, पब्लिक को सिक्योरिटी इशू की गई है, ठीक है, फर्स्ट टाइम, तो आईपीओ। और आईपीओ के बाद फर्दर वो फिर अपनी न्यू सिक्योरिटीज या जो है फिर से जो है पब्लिक को इशू कर रहा है, so that is known as FPO. और अगर फिर जो, जो है यू नो शेयर जो इशूज ऑलरेडी इशू कर दिए, अब उसके बाद जो है वो एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर्स को ही रादर देन सी या तो आईपीओ के बाद या तो एफपीओ कर सकते हैं या राइट्स इशू। एफपीओ में जो नए शेयर्स इशू होंगे वो सबके लिए, सारी जनरल पब्लिक में से कोई भी खरीद सकता है, बट राइट्स इशू में उन्हीं को किसको इशू हो रहे हैं, जो एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर जिन्होंने आईपीओ में खरीदा उन्हीं को फर्दर हो रहे हैं, ठीक है। एंड अगेन किस रेशो में, तो दी राइट्स आर जो shares are issued in a particular ratio to the number of shares, ठीक है। सो कितने यू नो परसेंट शेयर्स हैं उसके बेसिस पे इशू किया जा सकता है, ठीक है, उसके बेसिस पे इशू किया जाता है, ठीक है। कंपोजिट इशू मतलब जब आप इशू शेयर्स कर रहे हो तो पब्लिक कम राइट्स बेसिस, यानी कुछ शेयर्स जो है आप पब्लिक को पूरी पब्लिक के लिए आपने 100 शेयर इशू किए तो 50 आपने कहा कि it is for general public में से कोई भी खरीद सकता है, और 50 आपने कहा कि this is for the existing share holders, तो this is known as a composite issue, ठीक है। Then there is private placement. जब आपने सिक्योरिटीज किए, शेयर्स इशू किए, but you are not issuing it to general public, but आप एक सिलेक्ट ग्रुप ऑफ पर्सन्स या सिलेक्ट इंस्टीट्यूशंस को इशू कर रहे हो, right, not exceeding 49, number not exceeding 49, which is neither a rights issue nor a public issue. तो ना ये है, यू नो, ना ही पब्लिक इशू है, ना ही राइट्स इशू है, और it is issued to a limited number of people, ठीक है। अगर 50 से ज़्यादा को इशू कर दिया तो हो सकता है पब्लिक इशू हो जाए। तो you are issuing shares, right, और एनी अदर सिक्योरिटी, आप कोई भी शेयर्स या कोई भी दूसरी सिक्योरिटी इशू कर रहे हो, but you are issuing it to a selected number of people not exceeding 49, and it is not a rights issue and it is not a public issue, ठीक है, ना ही आईपीओ है ना ही वो है, so it is called a private placement. Now private placement can be of three types: preferential allotment, QIP and institutional placement. No need to go into detail, just इतना याद रखो सी क्यूआईपी में बेसिकली सी प्रेफरेंशियल अलॉटमेंट मतलब आप प्राइवेटली किसी को भी दे सकते हो शेयर्स, बट यस किसी को भी देने के लिए आपको कुछ certain set of norms, rules, regulations हैं सेबी के, वो फॉलो करने होंगे। वो क्यूआईपी में यह है कि क्वालिफाइड इंस्टीट्यूशनल बायर्स हैं, सेबी ने कुछ इंस्टीट्यूशंस को ये क्यूआईबी का स्टेटस दे रखा है, इनको आप बेच सकते हो प्राइवेटली, ठीक है। इंस्टीट्यूशनल मतलब जो लार्ज स्केल पे बाइंग एंड सेलिंग करते हैं, ठीक है। एंड ये इंस्टीट्यूशनल प्लेसमेंट प्रोग्राम जिसमें एक बार आपने इशू कर दिए शेयर्स, अब आप फर्दर जो है एफपीओ टाइप से जो है फर्दर इशू कर रहे हो शेयर्स इनको, इन्हीं को, तो ऑलरेडी इशूड जिनको कर रहे हो उनको फर्दर और जो है आप शेयर्स या कोई भी सिक्योरिटीज इशू कर रहे हो, तो that is known as institutional placement programme, ठीक है।
Then let's come on to the secondary market. तो प्राइमरी मार्केट में तो ये सारी चीज़ें होती हैं। अब एक बार इशू हो गई, फिर उसके बाद फर्दर ये ट्रेडिंग होगी इनकी। तो it is for already existing और pre issued securities are traded among investors, ठीक है। सो ऑलरेडी एग्जिस्टिंग और प्री इशूड सिक्योरिटी, जो सिक्योरिटीज एक बार ऑलरेडी इशू हो गई है, प्राइमरी मार्केट में आ गई, अब उसके बाद फिर फर्दर उनका बाइंग एंड सेलिंग होगा, वो होगा सेकेंडरी मार्केट में। ये दो टाइप से हो सकता है, ऑक्शन और डीलर मार्केट। ऑक्शन मार्केट वो होता है जहाँ पे बायर्स और सेलर्स जो है एक दूसरे से मतलब डायरेक्टली बाय एंड सेल करते हैं थ्रू बिडिंग, ठीक है, वो ऑक्शन हो गया। डीलर मार्केट वहाँ होता है कि जहाँ पे एक कोई डीलर है, वो डीलर के से नेगोशिएट करके प्राइस सेट किया जाता है, ठीक है। और इसीलिए स्टॉक एक्सचेंज जहाँ बायर सेलर डायरेक्टली करते हैं वो ऑक्शन मार्केट का पार्ट है। Over the counter market is part of dealer market, कि जहाँ पे एक कोई डीलर होगा, that individual controls the market, उसके प्राइस वगैरह उससे नेगोशिएट करके ट्रेड किया जाता है, ठीक है। नाउ सेकेंडरी मार्केट में भी इक्विटी इसके फर्दर सब डिवाइडेड है, इक्विटी जहाँ पे मतलब इक्विटीज का, इक्विटी बेस्ड सिक्योरिटीज का ट्रेड होता है, डेट मार्केट जहाँ डेट बेस्ड जैसे बॉन्ड्स वगैरह इनका ट्रेड होता है, ठीक है। And see what is the significance and importance कि सेकेंडरी मार्केट से जो है इट इम्पार्ट्स लिक्विडिटी। लिक्विडिटी मतलब कि बेसिकली आप सिक्योरिटीज बेच के कैश जो है इमीडिएटली अरेंज कर सकते हो, ठीक है, अपनी किसी और नीड्स के लिए। तो it imparts liquidity to investment. तो इसीलिए जो इन्वेस्टर्स हैं they they become more you know interested in investing in the securities, ठीक है। देखो अगर पैसा आपको चाहिए तो पैसा एक तो बैंक से ले सकते हो, इन्वेस्टर है, इन्वेस्टर के पास बहुत सारे अलग अलग एवेन्यूज है। इन्वेस्टर कहाँ पे पैसा इन्वेस्ट करना पसंद करेगा कि जहाँ पे वो इन्वेस्ट किया है, बट अगर मान लो उसे कभी पैसे की जरूरत हो तो क्विकली वो अपनी सिक्योरिटीज बेच के पैसा अपना ले सके, तो ये लिक्विडिटी मिलती है। तो इससे जो है इन्वेस्टर्स जो है को ज़्यादा कॉन्फिडेंस मिलता है to invest in primary market as well as secondary market, ठीक है। And it enhances the marketability of securities, की सिक्योरिटी जो है इजीली बाय एंड सेल हो सकती है थ्रू सेकेंडरी मार्केट, ठीक है। एंड मेजोरिटी ऑफ ट्रेडिंग जो होती है वो मेनली सेकेंडरी मार्केट में ही होती है। Now let's come on to the stock exchanges. तो क्या होते हैं stock exchanges? See, stock exchange is nothing but a platform. You could think of it as a platform which facilitates trading in securities. जो securities and again stock exchanges में फैसिलिटेट होता है, बोथ प्राइमरी एंड सेकेंडरी दोनों हो सकता है, ठीक है। Is a so it is a facilitator of transactions and enables buying and selling of shares, ठीक है। तो सिक्योरिटीज कॉन्ट्रैक्ट एक्ट 1956 जिसके अकॉर्डिंगली ये स्टॉक एक्सचेंजेस रेगुलेटेड हैं। How does it define stock exchange? तो stock exchange could be a association, could be a organization, could be a body of individuals, incorporated or not.
Established for the purpose, अब नाउ इसका पर्पस क्या है? Assisting, regulating, controlling the business in buying, selling and dealing in securities. So जो भी बेसिकली फैसिलिटेट करते हैं, एक ग्रुप है, एक एंटिटी है, एक प्लेटफॉर्म बना लिया उन्होंने to facilitate buying, selling and dealing in securities, that is known as stock exchange, ठीक है। And stock exchange work as facilitator of the transactions in securities, ठीक है। और पार्टिसिपेंट्स कौन हो गए? SEBI, stock exchange, stock brokers और इन्वेस्टर्स। ब्रोकर्स क्या है? बेसिकली रिटेल इन्वेस्टर्स और स्टॉक एक्सचेंज के बीच का जो है, तो ये स्टॉक एक्सचेंज है, ये ब्रोकर्स हो गए बहुत सारे, और ये फिर इसके थ्रू रिटेल इन्वेस्टर्स, रिटेल या इवन कई बार इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स ब्रोकर के थ्रू करते हैं या फिर डायरेक्टली भी कर सकते हैं, ठीक है। तो there is this, तो there are retail investors, large investors, इस तरीके से। तो there is buying and selling of securities, okay, that happens on stock exchange. Now कुछ इंपॉर्टेंट स्टॉक एक्सचेंजेस देख लेते हैं। एक है हमारा Bombay stock exchange BSE, okay, one of the oldest, you know, first ever stock exchange in Asia in 1875, and it is also the distinction of fastest stock exchange, यानी इसमें जो ट्रांजैक्शंस होती हैं with the speed of 6 micro second. So this is some you know important point about Bombay Stock Exchange. And 2017 में BSE became first listed stock exchange. So stock exchange itself got listed on uh, you know another stock exchange. So it become first listed stock exchange of India. और इसमें कौन-कौन से सेगमेंट्स में, सेगमेंट्स मतलब क्या-क्या चीज़ें जो हैं इसमें ट्रेड की जा सकती है, इस स्टॉक एक्सचेंज पे क्या-क्या चीज़ें खरीदी, which type of securities can be traded and sold on this. तो सेबी परमिट करता है इक्विटी, सो इक्विटी सिक्योरिटीज यहाँ पे हो सकती हैं। इक्विटी सिक्योरिटीज के डेरिवेटिव्स, यानी आपका कोई contract derivatives based on stocks, right, that could be traded here. Currency derivatives including interest, यानी डेरिवेटिव्स जिनकी वैल्यू बेस्ड है ऑन एनी करेंसी से डॉलर वगैरह उसका प्राइस मूवमेंट पे, या फिर इंटरेस्ट रेट, यानी डेरिवेटिव जिसकी वैल्यू बेस्ड है on the changes in interest rate. Commodity derivatives, यानी डेरिवेटिव्स जिनकी वैल्यू बेस्ड है किसी कमोडिटी लाइक ऑयल या any agriculture commodity. And debt, debt category में मतलब बॉन्ड्स वगैरह जो आपके डिफरेंट टाइप ऑफ बॉन्ड्स हैं वो सब यहाँ पे आपके बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज पे ट्रेड हो सकते हैं। तो इसके दो और प्लेटफॉर्म है, सब प्लेटफॉर्म्स मान के चलो, इसके एक और सब प्लेटफॉर्म मान के चलो, बीएसई एसएमई प्लेटफॉर्म। तो इट इज फॉर सी, यहाँ पे जो बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज पे ट्रेड होते हैं वो बड़ी बड़ी कंपनीज है, बट जो स्मॉल माइक्रो एंटरप्राइजेस हैं उनको भी अगर पैसा रेज करना है तो वो कैसे कर सकते हैं? They can you know issue securities, SMEs can issue securities on BSE SME platform एंड इससे जो है entrepreneur investor investor friendly environment है, जिससे जो है एस एम ईज लिस्ट हो सकती है इस प्लेटफॉर्म पे, and you know from the organise sector throughout India into a regulated and organise sector. मतलब वो लोग जो काम आपका जो है बीएसई करता है for large big corporates to जिनको फंड्स रेस करने होते हैं, तो वो अपने इस पे लिस्ट होते हैं बीएसई पे, बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज पे, और अपनी सिक्योरिटीज़ वहाँ पे डालते हैं, लोग खरीदते हैं, और जब लोग उनकी सिक्योरिटीज़ खरीदते हैं तो इन बड़ी बड़ी कंपनीज को पैसा मिलता है। जैसे टाटा हो गई, टाटा की कंपनीज हो गई, आप टाटा का स्टॉक खरीदते हो अगर बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज वगैरह कहीं से भी, तो आप जो आपको सिक्योरिटी मिल गई उसकी, और जो जो दूसरा जो कंपनी है टाटा, उनको पैसा मिल गया। बट अब ऐसे जो छोटे प्लेटफॉर्म्स हैं उनकी इतनी कैपेबिलिटी नहीं है कि वो बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज पे लिस्ट कर पाए। तो छोटे प्लेटफॉर्म्स को अगर फंड रेज करना है बाय इशूइंग इक्विटी और डेट सिक्योरिटीज़, तो वो जो है इस प्लेटफॉर्म पे कर सकते हैं, ठीक है। और इन्वेस्टर्स को भी अगर बड़े उनमें नहीं छोटे उनमें इन्वेस्ट करना है कंपनीज में, स्मॉल माइक्रो एंटरप्राइजेस में, तो वो जो है इस प्लेटफॉर्म पे आके, इस प्लेटफॉर्म पे जाके आप जो है बहुत सारे एस एम ईज हैं उनमें आप जो है इन्वेस्ट कर सकते हो। तो आप जो इन्वेस्ट करोगे वो एस एम ई को पैसा मिलेगा, उनके थ्रू वो बिजनेस कर सकते हैं, ठीक है। Sensex, so Sensex is basically an index, एक बेंचमार्क इंडेक्स है of BSE India, Bombay stock exchange का बेंचमार्क इंडेक्स है, राइट। और इसमें जो बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज पे बहुत सारे स्टॉक्स ट्रेड हो रहे हैं, ठीक है, तो उसके जो थर्टी स्टॉक्स हैं, जो लार्जेस्ट और फाइनेंशियली साउंड कंपनीज के स्टॉक्स, जो कंपनीज हैं जो बीएसई पे लिस्टेड है, और जो लार्जेस्ट थर्टी स्टॉक जो ट्रेड हो रहे हैं उस पर बॉम्बे स्टॉक है, उन थर्टीज की वैल्यूज़ को मिला के एक इंडेक्स बनाया जाता है which is known as Sensex, ठीक है। तो जो थर्टी कंपनीज हैं लार्जेस्ट जिनके स्टॉक्स बेसिकली आपके बीएसई पे ट्रेड हो रहे हैं, उनको उनको जो है लेके उन उनके सारी जो है स्टॉक्स के वैल्यू को लेके एक इंडेक्स बनाया जाता है, that is known as Sensex, ठीक है। सो याद रखना, is a basket of thirty stocks representing countries largest and financial sound companies listed on BSE, ठीक है। तो देखो मेनली मान लो लेट्स अज्यूम टाटाज हैं, राइट, टाटा हो गए, रिलायंस हो गए, तो इनके स्टॉक्स जो ऐसे लार्ज थर्टी, ऐसी थर्टी जो लार्ज कंपनीज है जिनके स्टॉक्स जो हैं बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज पे लिस्टेड है और ट्रेड हो रहे हैं, तो इन थर्टी के जो स्टॉक्स की वैल्यू है उसको जो है बेसिकली यू नो उन उन सबका सर्टेन वेट लेके एक इंडेक्स क्रिएट करते हैं, वो इंडेक्स होता है सेंसेक्स। और ये बेसिकली इंडेक्स बताता क्या है कि अगर ये इंडेक्स पूरा ऊपर जा रहा है यानी बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज में जो ओवरऑल जो है मार्केट जो है अच्छा परफॉर्म कर रहा है, अगर नीचे जा रहा है तो ओवरऑल अच्छा परफॉर्मेंस नहीं है, ठीक है। Next, similar to Bombay Stock Exchange you have National Stock Exchange, ठीक है। तो again it was incorporated in 1992 and recognised as stock exchange by SEBI in 1993। So याद रखना, किसी भी उसको स्टॉक एक्सचेंज रिकॉग्नाइज होना है तो रेगुलेशन के लिए ये एक्ट है, और रिकग्निशन कौन देता है, रेगुलेट कौन करता है इनको, सेबी, ओके, रिमेंबर दिस। और क्या एरियाज में परमिट किया गया है इसको, equity, equity derivative, currency derivative, commodity derivative and डेप्ट, सेम जो सारा बीएसई को परमिट किया है वही इसको परमिट किया है, ठीक है। एंड फर्स्ट Dematerialised electronic stock exchange in India. तो आज की डेट में जो आप स्टॉक एक्सचेंज देखते हो, डीमैट, डीमैट अकाउंट्स वगैरह देखते हो, सी पहले ऐसा नहीं होता था। पहले क्या होता था, फिजिकल जो है ये स्टॉक्स होते थे, ठीक है, फिजिकल फॉर्म में होते थे, पेपर फॉर्म में, और उसको ट्रेडिंग होती थी, बट वो बहुत ज़्यादा यू नो कम्बरसम था, कॉम्प्लेक्स था, ठीक है। रिटेल इन्वेस्टर के लिए तो इन्वेस्ट करना, बाय सेल करना बहुत मुश्किल होता था। तो फिर बाद में क्या हुआ, डीमटेरियलाइजेशन हुआ, मतलब बेसिकली ये सारी सिक्योरिटीज़ को जो है इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में कन्वर्ट किया गया और इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में ही ट्रेड करने के लिए पूरा एक सिस्टम लाया गया। तो ये अब आज के डेट में सारा जो सारा ट्रेड होता है जो स्टॉक एक्सचेंजेस पे होता है, चाहे बॉम्बे हो या मोस्ट ऑफ द ट्रेड या बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज हो या नेशनल स्टॉक एक्सचेंज हो, it takes place in dematerialised form, यानी पेपर के बेस में सिक्योरिटी नहीं होती, अब ऑनलाइन बेस्ड में जो है ट्रेडिंग होती है, इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में सिक्योरिटीज हैं और इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में ही buying and selling of securities होती है through an electronic account known as demat account, demat account जो आप सुनते हो, ठीक है, so that is known as that. इसका भी एक इंडेक्स है Nifty. This is the benchmark Indian stock market index which represents weighted average of 50। वहां पे 30 का था, यहाँ 50 largest Indian companies listed on NSE। तो नेशनल स्टॉक एक्सचेंज पे जो 30 लार्जेस्ट कंपनीज हैं लिस्टेड हैं, जिनके स्टॉक्स 50 लार्जेस्ट कंपनी लिस्टेड हैं जिनके स्टॉक्स ट्रेड हो रहे हैं, उनका जो है वेटेड इंडेक्स एक बनाया जाता है, वो जो है आपका निफ्टी हो गया, ठीक है। और एक और इनका पोर्टल है एनएसई इमर्ज। तो ये बेसिकली फॉर अगेन जैसे बीएसई एसएमई प्लेटफॉर्म था ना कि स्मॉल और मीडियम साइज्ड एंटरप्राइजेस जिनको अगर you know they want to raise funds from market by issuing securities, तो सीधा नेशनल स्टॉक एक्सचेंज पे तो इशू नहीं कर सकती, राइट। तो उनको जो है उनके लिए प्लेटफॉर्म बनाया एनएसई इमर्ज। ये यहाँ पे जो है आपके स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइजेस हैं या स्टार्टअप कंपनीज हैं, वो अपनी सिक्योरिटीज इशू करके यहाँ से फंड्स ले सकती हैं, ठीक है। तो these companies can get listed on NSE without IPO. So इसके थ्रू एनएसई में ये कंपनी लिस्ट हो सकती है विदाउट इशूइंग आईपीओ। आईपीओ के लिए उनको बेसिकली बहुत ही कम्बरसम प्रोसेस होता है और बहुत ही मनी पैसा वैसा लगता है इसमें, तो छोटी कंपनी इसके लिए पॉसिबल नहीं है। तो इसलिए if they want to get listed in NSE without IPO, तो वो एनएसई इमर्ज पे अपने इशू पोर्टल जो है इशू कर सकते हैं। So it it helps SMEs and startups to connect with investors for funding, ठीक है। तो जो स्टार्टअप्स एसएमई है उनको फंड चाहिए तो इसके थ्रू कनेक्ट हो सकते हैं। Now next is an innovative thing जो रिसेंटली एक दो साल में now past two years back announce की गई थी, right, which is social stock exchange. तो देखो अभी तक जो सारे स्टॉक एक्सचेंज है वहाँ पे जो मेनली फॉर प्रॉफिट बिजनेसेस जो है, जो बिजनेस मेनली प्रॉफिट करना चाहते हैं वो वहाँ पे सिक्योरिटीज इशू करके फंड्स रेज करते थे, ठीक है। बट यहाँ पे सोशल एंटरप्राइजेस, ठीक है, यहाँ पे जो बेसिकली प्रॉफिट भी बनाना चाहते हैं बट एक सोशल वर्क भी करना चाहते हैं, कोई सोशल गोल है उनका, उसके लिए पैसे रेज करना चाहते हैं वाइल मेकिंग प्रॉफिट, उनको फंड्स चाहिए तो वो इस सोशल स्टॉक एक्सचेंज पे जो है अपने फंड्स जो है यू नो अपने सिक्योरिटीज इशू कर सकते हैं। Now that security could be equity और डेट, और पैसे रेज कर सकते हैं, ठीक है। तो it is an enabler of capital access for social enterprises, right. और यहाँ पे देखो, अब ऐसा नहीं कि हर कोई कर सकता, ठीक है। यहाँ पे या तो नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन या फिर फॉर प्रॉफिट कंपनीज जो है कर सकती हैं। और अगेन उनको जो है दे शुड बी क्लासिफाइड और दे शुड बी कैटेगराइज्ड, उनको जो है एक सोशल एंटरप्राइज का टैग मिलना चाहिए। और सोशल एंटरप्राइज का टैग कब मिलेगा? तो they have to qualify as social enterprise. When will they? NPO, non profit organisation या फॉर प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन, अगर वो ये दिखा दे कि जो वो काम कर रहे हैं उनका प्राइमरी जो है सोशल इम्पैक्ट होगा, demonstrate primacy of the social, जो भी काम करें उसका सोशल इम्पैक्ट जो है प्राइमरी डिमॉन्स्ट्रेट करें। दूसरा, वो टारगेट करते हैं अंडरसर्व्ड और less privileged, right, in any of the 15 broad categories of social welfare. तो सेबी ने 15 category of social welfare activities हैं, अगर उनमें से कोई कर रहे हैं तो फिर वो जो है सोशल एंटरप्राइज जो है क्लासीफाई होंगे, ठीक है। Then 67% of social enterprise activities should be eligible social welfare activities to be able to list themselves on this enterprise, ठीक है। एंड इसमें जो है बेसिकली रेवेन्यू के बेस में, एक्सपेंडिचर के बेस में, कस्टमर बेस में, इन तीनों बेसिस पे देखते हैं कि 67% उनकी जो एक्टिविटीज़ हैं they should classify as you know as the eligible social welfare activities, ठीक है। तभी वो जो है इस सोशल एंटरप्राइज पे लिस्ट हो सकते हैं, ठीक है। नाउ जो भी लिस्टेड सोशल एंटरप्राइज होंगे they can then raise capital क्या किस टाइप के इंस्ट्रूमेंट्स के through? Equity, zero coupon bonds, mutual funds, social impact funds, development funds, development impact bonds, इन सब के थ्रू जो है वो फंड रेज कर सकते हैं, ठीक है। Listed social enterprise will enjoy tax benefit, right, और इनको टैक्स बेनिफिट मिलेंगे एंड ऑल, बट इनको साथ में they they would be subject to mandatory social audits, ठीक है। तो ये जो है कुछ सर्टेन रेगुलेशन है वो है regarding social stock exchange. Now let's see some important related terms to the capital market. कुछ टर्म्स जो कैपिटल, तो first term is your market capitalization. तो इट सिंपली मीन्स कि बेसिकली आप सब uh, समझते हो कि शेयर्स या स्टॉक्स जो हैं uh, जो है कंपनी के जो इशू होते हैं, राइट, कैपिटल मार्केट में। तो market capitalization is nothing but total value of publicly traded companies outstanding common shares owned by the stock holders. तो सो एक कंपनी ने जो शेयर्स इशू कर रखे हैं अपने कैपिटल मार्केट में, राइट, उसकी टोटल वैल्यू कितनी है, that is equal to market capitalization. तो it is equal to the market price per common share, और यहाँ पे कौन से share, common share, normal share, तो market price per common share multiplied by number of common shares outstanding, मतलब कितने शेयर जो है मार्केट में उनके ट्रेड हो रहे हैं, इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दो तो किसी भी कंपनी का जो स्टॉक एक्सचेंज पे मार्केट कैपिटलाइजेशन आपको मिल जाएगा।
Now bulls and bears. तो बेसिकली मार्केट में क्या होता है, स्पेकुलेशन होता है कि भाई हम सोच, जो भी इन्वेस्टर है वो स्पेकुलेट करता है। स्पेकुलेट मतलब दे अज्यूम या दे थिंक कि फ्यूचर में प्राइस बढ़ेंगे या घटेंगे और उसके बेसिस पे वो सिक्योरिटीज बाय या सेल करते हैं। तो बुल्स ऐसे स्टॉक मार्केट स्पेकुलेटर्स हैं जो बेसिकली बाय करते हैं shares in bulk in the belief that share का प्राइस जो है राइज होगा। सो बुल्स क्या सोचते हैं, ये इस टाइप के इन्वेस्टर्स हैं जो सोचते हैं कि फ्यूचर में इस सिक्योरिटी का या शेयर का जो है प्राइस बढ़ेगा, तो दैट्स वाई इफ इफ इस शेयर का प्राइस बढ़ेगा फ्यूचर में, so let's buy a lot of it right now और फिर उसको जो है बाद में हम बेच देंगे, तो जो प्राइस बढ़ने से जो प्रॉफिट होगा वो, वो उनको हो जाएगा, ठीक है। बेयर्स उल्टा सोचते हैं, दे स्पेकुलेट, ये सोचते हैं कि इनके प्राइस जो है बेसिकली यू नो इनके पास शेयर्स हैं and they sell shares in the belief that stock prices would go down. तो ये सोचते हैं कि भाई आगे जाके स्टॉक प्राइसेस कम होंगे, सो इट इज़ बेटर कि हम अभी सेल कर दें ताकि हमें आ, हमारा प्रॉफिट कम ना हो या फिर हमारे हमें जो है लॉस ना हो, ठीक है। सो दैट इनका प्रॉफिट अभी ज़्यादा हो जाएगा सेल करने से, इसलिए अभी बेच दो, या फिर लॉस ना हो इसलिए अभी सेल करना बेटर है क्योंकि फ्यूचर में इस शेयर या स्टॉक के प्राइस कम होंगे। Those are known as bears, ठीक है। इनसाइडर ट्रेडिंग, ये भी वर्ड एक बहुत सुना होगा। See basically buying and selling of shares हो रहा है। अब आप स्टॉक एक्सचेंज में कर रहे हो तो स्टॉक एक्सचेंज में नॉर्मली जो बाइंग एंड सेलिंग शेयर्स करते हैं उन वो लोग किस बेसिस पे करते हैं कि जो सारी इन्फॉर्मेशन नॉर्मली पब्लिकली अवेलेबल है, राइट। बट कुछ लोग जब ऐसी इन्फॉर्मेशन पे जो पब्लिकली अवेलेबल नहीं है, जो कंपनी की इंटरनल इन्फॉर्मेशन जो किसी को नहीं पता, फ्यूचर डिसीजन जो लेने वाले हैं, उस बेसिस पे बाय एंड सेल स्टॉक्स करते हैं, so that is known as insider trading, this is illegal, ठीक है। Then there is circular trading. So it is practice of trading in a share among a group of individuals in such a way to send signal that price of stock is going up, to make uh, make an impression that stocks are getting. So basically इसमें क्या होता है सर्कुलर ट्रेडिंग में, तीन लोग हैं ए बी सी, तीनों आपस में ही एक दूसरे से सिक्योरिटीज जो है बाय सेल बाय सेल करते रहते हैं। तो ऐसे करते रहेंगे आपस में और थोड़े थोड़े प्राइस पे बढ़ा के, तो क्या होगा कि स्टॉक मार्केट में लोग देखेंगे कि यार ये सिक्योरिटी तो बार बार बिक रही है और इसका प्राइस कॉन्स्टेंटली बढ़ रहा है, तो क्या इंप्रेशन जाएगा कि बेसिकली ये जो सिक्योरिटी है इससे क्या हो रहा है, ये इसका प्राइस जो है बढ़ रहा है। तो बेसिकली इंप्रेशन ये जाएगा कि ये सिक्योरिटी जो अच्छा परफॉर्म कर रही है, तो जो दूसरे स्पेकुलेटर्स हैं पर्टिकुलरली लाइक बुल्स, वो क्या करेंगे, खरीदेंगे। वो खरीदेंगे तो क्या होगा कि फिर और ये फर्दर रीइंफोर्स हो जाएगा आइडिया कि इस स्टॉक का प्राइस जो है ऊपर बढ़ रहा है, ठीक है। बाय बैक ऑफ शेयर्स, तो कंपनी ने, सी एक कंपनी है वो अपने शेयर्स इशू कर देती है जो है मार्केट में, right, to get funds. But buy back मतलब बेसिकली वो कंपनी मार्केट से वापस अपने शेयर्स खरीद लेती है, तो can buy back a certain percentage of shares from market directly, ठीक है, this is known as buy back, ठीक है।
इशू किए मार्केट में फंड्स रेज करने के लिए, बट फिर जब मार्केट से वापस वो अपने शेयर से कंपनी खरीद ले, so this is known as buyback. So इसके पीछे काफ़ी रीजंस हो सकते हैं। One is to you know retain their ownership, one is to, uh, basically कि कई बार शेयर्स के प्राइसेस बढ़ाने के लिए, ताकि कम सी जब कंपनी अपने शेयर्स मार्केट से बायबैक कर लेगी तो शेयर्स कम, uh, क्वांटिटी में हो जाएंगे, तो it will basically demand supply equation को जो है बेसिकली डिमांड ज़्यादा हो जाएगी, सप्लाई कम हो जाएगी, तो उसके प्राइसेस बढ़ेंगे, right. So with many intents जो है ये किया जाता है। Short selling, and I am sure ये आपने सुना होगा बेसिकली। तो it is nothing but selling a stock which seller does not own. तो एक ऐसे सेलर एक ऐसा स्टॉक बेचता है जो वो ओन नहीं करता, rather it has borrowed it, ठीक है। सो जब मैं ट्रेड कर रहा हूँ, मैं उस ट्रेड करते वक्त ऐसा स्टॉक बेच, बेच रहा हूँ जो मैं ओन नहीं करता। और ऐसा क्यों कर पा रहा हूँ? क्योंकि मैं स्टॉक खरीद नहीं रहा, मैं बोरो करता हूँ। तो इन्वेस्टर बेसिकली स्टॉक बोरो करता है और क्या करता है, उसको फिर सेल कर देता है, और ये करता है, सेल करता है at high price, high price पे सेल करता है, राइट। और क्यों ये ऐसा करता है? क्योंकि ही बिलीव्स that आगे जाके जो है इसका प्राइस जो है कम हो जाएगा, तो जिससे वो बोरो कर, सी, तो अभी क्या हुआ, बोरो करके मैंने जो है स्टॉक बोरो किया, और बोरो करने के लिए पूरा प्राइस नहीं, थोड़ा बहुत प्राइस पे करना पड़ता है। मैं बोरो करता हूँ, मैं बोलता हूँ कि छः महीने बाद आपको वापस इतने प्राइस पे दे दूंगा, ठीक है, अभी हाई प्राइस है। तो बाद में जो है क्या करता है, जब प्राइस कम हो जाएगा, buys back the stock and returns it to the lender. तो अभी खरीदा, यो बोरो किया, सॉरी खरीदा नहीं, बोरो किया, राइट, और अभी हाई प्राइस है तो अभी सेल कर दिया, और बाद में मैं, मैं क्या करूँगा, अभी सेल कर दिया, मेरे पास पैसा आ गया, अब जब रिटर्न करने का टाइम आएगा और मुझे पता है, you know, जैसे हिंडनबर्ग के केस में देखा था, उन्होंने यही किया, बोरो किए, what they did it, borrow किया अडानी ग्रुप का स्टॉक्स और उसको सेल कर दिया, ठीक है। Now they release their report, report release की, अडानी ग्रुप के स्टॉक्स की वैल्यू कम हुई, और फिर कम वैल्यू पे जब सेल किया है उन्होंने, तो अब जब वापस रिटर्न करने की बात आई तो उनके पास ज़्यादा पैसा है, ऑब्वियसली कम वैल्यू पे उन्होंने खरीदा और जो है वापस जो है, अ, रिटर्न स्टॉक्स खरीद के जो है लेंडर जिससे इन्होंने बोरो किए थे उसको रिटर्न कर दिया, ठीक है। तो this is how short, short selling happens, okay. इस तरीके से शॉर्ट सेलिंग होता है, ठीक है। तो short selling is simply when an entity borrows a stock and sells it, okay, borrows a stock and sells it, and at a later date it basically buys the stock and returns it to the lender, okay. तो ये जो होता है शॉर्ट सेलिंग। डिपॉजिटरी, तो depository is nothing but a bank for securities. तो बैंक में आप मनी रखते हो, डिपॉजिटरी में जो है लोग इन्वेस्टर्स अपनी सिक्योरिटीज रखते हैं, ठीक है। जैसे बैंक में मनी रखा जाता है, डिपॉजिटरी में इन्वेस्टर्स अपनी सिक्योरिटीज रखते हैं, ठीक है। तो बैंक में मनी रखा जाता है, डिपॉजिटर्स यहाँ पे सिक्योरिटीज। तो सिक्योरिटीज में यहाँ शेयर्स, बॉन्ड्स वगैरह सब कुछ, okay. Wherein deposits are securities. तो यहाँ पे डिपॉजिट अकाउंट जो खुलते हैं उसमें जो है इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में ये सारी सिक्योरिटीज जो है डिपॉजिट होती हैं, ठीक है। इंडिया में ऐसी दो डिपॉजिटरीज हैं जो ये डीमटेरियलाइजेशन की सर्विस देती हैं। जैसे बैंक्स तो बहुत सारे हैं बट डिपॉजिटरी दो ही हैं।
National securities depository limited NDSL और सेंट्रल सिक्योरिटीज डिपॉजिटरी लिमिटेड, ठीक है। ये दो ही डिपॉजिटरीज हैं इंडिया में, ठीक है। तो ये क्या करती है, ये बेसिकली जो भी इन्वेस्टर्स वगैरह हैं या ब्रोकर्स हैं उनके अकाउंट होंगे इसमें, और वो जो है सो जैसे कई बार आप रिटेल ट्रेडिंग में तो आप क्या हो, आप एक रिटेल ट्रेडर हो, आप डीमैट अकाउंट खुलवाते हो ब्रोकर के साथ, और ब्रोकर का अकाउंट होगा एनडीएसएल में या फिर सीडीएसएल में, जहाँ पे ब्रोकर की सारी सिक्योरिटीज़ होंगी और जहाँ से ब्रोकर जो है सिक्योरिटीज़ बाय सेल ट्रांसफर करता है। तो ये N D S L, C, C D S, C D S, C S D L क्या करते हैं, ये बेसिकली इनके जो मेजर मेजर बड़े बड़े स्टॉक मार्केट के प्लेयर्स हैं या ब्रोकर्स वगैरह हैं, उन सबके अकाउंट्स होते हैं, उनके शेयर्स, उनके जो सिक्योरिटीज़ हैं वो यहाँ पे। अब मान लो कोई भी बाइंग एंड सेलिंग हुई तो ये आपस में ये इन्हीं अकाउंट्स में जो है वो ट्रांसफ़र हो जाता है इलेक्ट्रॉनिकली, ठीक है। Then next is algorithmic trading. So nothing, it is also known as automated trading, black box trading और एल्गो ट्रेडिंग। तो बेसिकली क्या होता है, जो ट्रेडिंग हम ह्यूमनली बाय एंड सेल के ऑर्डर्स होते हैं, यहाँ पे जो बाय एंड सेल के ऑर्डर्स होते हैं वो प्री, जो है बेसिकली एक एल्गोरिदम होता है, एक pre set set of instructions होती हैं जो एक कंप्यूटर को दी जाती हैं कि इतना कम हुआ तो बाय करना, इतना ज़्यादा हुआ तो सेल हुआ। तो एक एल्गोरिदम होता है, ठीक है, एक सेट ऑफ डायरेक्शंस दी जाती हैं कंप्यूटर को regarding buying and selling of securities, right. और वो कंप्यूटर ऑटोमेटेड वे में जो है ये सारी ऑर्डर्स एग्जीक्यूट करता है, ठीक है। तो that this is known as algorithmic trading, ठीक है, this is known as algorithmic trading, ठीक है, is a set of directions to solving a problem. तो सो अगेन बेसिकली ये जो है एल्गो ट्रेडिंग आज के डेट में बहुत ज़्यादा बढ़े जा रहा है and it is much more faster compare to human trade. So humans के कंपैरिजन में कंप्यूटर बहुत फास्टर रेट पे जो है एल्गोरिदम्स एग्जीक्यूट करता है और ट्रेड करता है, ठीक है। तो बेसिकली जो टाइम का डिफरेंस होता है उससे वो प्रॉफिट बना पाते हैं, okay. Then now lastly let's have an overview of securities market. See ये इसलिए अलग से बताया जा रहा है, ये सब हमने डिस्कस कर लिया है, but to get an overview कि भाई गवर्नमेंट सिक्योरिटीज मार्केट क्या होता है, तो इट्स बेसिकली अ मार्केट जहाँ पे you know tradable instrument is issued by the central government और स्टेट गवर्नमेंट। सो सी कोई भी सिक्योरिटीज मार्केट इक्विटी है, मतलब इक्विटी टाइप का, गवर्नमेंट का मतलब गवर्नमेंट ने कोई ट्रेडेबल इंस्ट्रूमेंट या ट्रेडेबल सिक्योरिटी इशू की है जहाँ पे गवर्नमेंट की सिक्योरिटीज में ट्रेड होता है, उसको हम गवर्नमेंट सिक्योरिटीज मार्केट बोलते हैं। एंड इसको हम जी सेक्स बोलते हैं, government securities, and they have practically no risk of default, that's why वहाँ पे हमने बोला दे आर सिक्योर्ड, ठीक है। Hence called risk free gilt edged instrument, याद रखना, risk free gilt edge security. Now इसमें भी सिक्योरिटीज दो टाइप की होती हैं, शॉर्ट टर्म हुई बोरोइंग के लिए तो टी बिल या cash management bill, long term हुई तो डेटेड सिक्योरिटीज बोलते हैं। सेंट्रल गवर्नमेंट लॉन्ग टर्म मतलब एक साल से ज़्यादा के लिए डेटेड सिक्योरिटीज, जैसे दस साल के लिए, पंद्रह साल के लिए डेटेड सिक्योरिटीज इशू करती है। और state governments state developmental loans, state developmental loans ये इशू करते हैं। तो स्टेट गवर्नमेंट ये इशू करती है, सेंट्रल गवर्नमेंट डेटेड सिक्योरिटीज इशू करती है, and they are issued through auctions conducted by RBI. तो आरबीआई ऑक्शंस कंडक्ट करती है इनके लिए, उसके थ्रू इशू होते हैं, ठीक है। एंड ये ऑक्शन कहाँ पे कंडक्ट होते हैं? On an electronic platform called e Kuber, the CBS solution platform for RBI, ठीक है। एंड मेजर प्लेयर्स कौन होते हैं, कौन buy selling, buying and selling करते हैं गवर्नमेंट सिक्योरिटीज की? Commercial banks, primary dealers, PDs मतलब प्राइमरी डीलर्स। तो ये भी बड़े-बड़े इन्वेस्टर्स होते हैं, बेसिकली इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टिंग इंस्टीट्यूशंस होते हैं, जिनको आरबीआई ने ये स्टेटस, आरबीआई प्राइमरी डीलर का स्टेटस देती है इनको, ठीक है। Then other institutional investor like insurance funds वगैरह ये सब, ठीक है। And there is also an active secondary market, यानी फर्स्ट टाइम तो इशू हो गई, सेकेंडरी मार्केट भी है गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ का, एंड यहाँ पे बाय एंड सेल होती हैं। और ये सेकेंडरी मार्केट कहाँ पे होता है? Through negotiated dealing system N D S O M, ठीक है। सो यहाँ पे जो है ऑनलाइन वे में, जैसे वहाँ पे national stock exchange, Bombay stock exchange पे होती हैं जो है दूसरी सिक्योरिटीज़ के लिए, गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ के लिए ट्रेडिंग यहाँ पे होती है। Over the counter market reported on, so over the counter मतलब सी इस पे नहीं हो रही, जैसे स्टॉक एक्सचेंज हो गया वैसे ये हो गया, बट ओवर द काउंटर मतलब डीलर्स जो है अपने आप से कर रहे हैं trading, but it has still to be repeat you know reported on this platform, ठीक है। ये एक प्लेटफॉर्म है ट्रेडिंग का। NDS O M web and stock exchange, तो स्टॉक एक्सचेंजेस पे भी होती है, ठीक है। स्टॉक एक्सचेंजेस पे भी आपकी ये सिक्योरिटीज ट्रेड होती है। तो ये सारे प्लेटफॉर्म्स पे गवर्नमेंट सिक्योरिटी सेकेंडरी मार्केट में जब, जब एक बार इशू होने के बाद बाइंग एंड सेलिंग जो है इन सारे प्लेटफॉर्म्स पे होती है। और इशू होने के बाद फर्स्ट टाइम इशू हुई है तब क्या ई कुबेर के थ्रू, बट एक बार इशू हो गई ई कुबेर के थ्रू, अब बैंक्स वगैरह इन सब के पास सिक्योरिटीज है, अब वो इसको ट्रेड करना चाहती है गवर्नमेंट सिक्योरिटीज को, तो वो या तो इस प्लेटफॉर्म पे, इस प्लेटफॉर्म पे, इस प्लेटफॉर्म पे, ये सारे जो है मार्केट एवेन्यूज है जिनके थ्रू वो ट्रेड कर सकते हैं। Then there was also a scheme that was launched by RBI, retail direct scheme. So basically ये एक स्कीम है जिसके थ्रू गवर्नमेंट सिक्योरिटीज में इंडिविजुअल इन्वेस्टर्स डायरेक्टली जो है इन्वेस्ट कर सकते हैं। अब सी इससे पहले भी कर सकते थे बट कोई डायरेक्ट मैकेनिज्म नहीं था, ये जो है डायरेक्ट मैकेनिज्म है, right. So under this scheme जो इंडिविजुअल रिटेल इन्वेस्टर है, जैसे आप और हम हैं, हम लोग जो है एक गिल्ट सिक्योरिटीज अकाउंट ओपन कर सकते हैं, आरडीजी अकाउंट और विथ आरबीआई, और इस अकाउंट के थ्रू हम जो है बोथ प्राइमरी और सेकेंडरी मार्केट जो है उसमें ट्रेड कर सकते हैं गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ में, ठीक है। तो we can trade in, retail investors can trade in government securities through this, ठीक है। Now last is the SEBI, which is the regulator of capital market. Okay, SEBI is the regulator of capital market. Now again, it is it was initially constituted in 1988 through a resolution of government, so non-statutory था। फिर बाद में सेबी एक्ट आया 1992 में, इसको जो है स्टैट्यूटरी स्टेटस मिल गया। That means it it was now constituted by a law of the parliament. और मेन रोल क्या है इसका, ये इसके प्रियम्बल से हम समझ सकते हैं। तो सबसे पहला बेसिक फंक्शन है protect the interest of the investors. तो जो बहुत सारे इन्वेस्टर्स जो होते हैं बड़े या स्मॉल, उनका इंटरेस्ट प्रोटेक्ट करना। And second is to promote the development of and regulate the so securities market को डेवलप करना ताकि वो और अच्छे से इफेक्टिवली फंक्शन करे और नए नए प्रोडक्ट्स आए वहाँ पे ये, और साथ में सिक्योरिटीज़ मार्केट को रेगुलेट करना, ठीक है, and any other thing regulated to it. तो ये तीन मेजर फंक्शन हैं सेबी के। और साथ में सी इन्वेस्टर प्रोटेक्शन में इन्वेस्टर इन्फॉर्मे मतलब इन्वेस्टर को इन्फॉर्म्ड रखना या इन्वेस्टर की जो है नॉलेज देना उसको कि कैसे ट्रेड किया जाता है क्या सब, ये भी एक रोल है, ठीक है। So these are the roles of SEBI, ठीक है। सो विद दिस हमारा Financial Market वाला चैप्टर जो है इज कंप्लीटेड। और सारी चीज़ें हमने जो मेजर जो चीज़ें हैं, right, all the things we have done, mostly see more than 90% there is a chance कि यहीं से क्वेश्चन आएगा, 95%, ठीक है। पास्ट के क्वेश्चन भी आप देख सकते हो कहीं ना कहीं यहीं से आए, ठीक है। तो देयर इज 90% चांस यहीं से क्वेश्चन आएगा। इनको आप अच्छे से करो, रिवाइज करो, ठीक है। Once you revise it and get it, और बाद में थोड़ा बहुत अगर आपको लगे तो थोड़ा एडिशनल अगर करंट अफेयर्स में से सी नाउ कई बार कई लोग सोचते हैं कि सर कुछ चीज़ों में यूपीएससी ने काफ़ी डीप पूछा है, राइट। सो वो इसलिए होता है कि वो करंट अफेयर्स में, तो अगर इनमें से कोई भी चीज़, if any of these things in is in current affairs, तो हम वहाँ करंट अफेयर्स में उसको हैंडल करेंगे और बेसिक के साथ साथ डिटेल में कवर करेंगे। बिकॉज अगर यहाँ पे ये जो सारी चीज़ें मैंने आपको बताई है, अगर ये सब आप बहुत डिटेल में करना चाहो तो इसी में आपको 20-30 घंटे लग जाएंगे, which is again not worth it, क्योंकि इतना यूपीएससी डिटेल आस्क नहीं करता जितना मैंने आपको बताया। काफ़ी क्वेश्चन जो है, जितने क्वेश्चन पास्ट ईयर में आए हैं Financial Market से, आ, अगर यू नो जो भी जितने आए, I would say more than 90% question आप इतनी इन्फॉर्मेशन के साथ आराम से कर सकते हो, ठीक है। So with this let's wrap it, wrap this lecture और let's meet again in next lecture.